दोस्तों be wise and wealthy channel में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आपके लिए लेके आए हैं एक और शानदार अपॉर्चुनिटी, और ये दोस्तों यहाँ पर अपॉर्चुनिटी आपके साथ मैं पिछले वीडियो में भी शेयर कर चुका हूँ as a long term perspective से, वहाँ पर मैंने आपको बताया था। यहाँ पर दोस्तों मैं आपको शॉर्ट टर्म पर्सपेक्टिव से भी बताने वाला हूँ, तो आपने आइडिया लगा लिया दोस्तों किस कंपनी में बात कर रहा हूँ। नाम है दोस्तों Vidhi speciality food ingredient, ठीक है। और इसी के साथ दोस्तों आपको एक और प्लस वन में यहाँ पर एडिशनल बोनस यहाँ पर एक और कंपनी देने वाला हूँ। उस कंपनी में भी दोस्तों आपको नज़र रखनी चाहिए, मुझे लगता है कि वो भी कंपनी यहाँ से अच्छा खासा एक रनअप देने के लिए ऑलमोस्ट यहाँ पर रेडी है। तो पहले हम इस कंपनी की बात करेंगे, फिर आपको थोड़ा सा ग्लिम्स उस कंपनी के बारे में भी बताऊंगा। इस कंपनी को दोस्तों अभी मैंने पिछले वीडियो में कवर किया है, जहाँ पर मैंने इसको as a long term perspective से आपको मैंने रिकमेंड किया है। तो चलिए यहाँ पर बात करें तो देखिए यहाँ पर मैं दोस्तों एक इस कंपनी के लिए जो पॉजिटिव होने वाला है फ्यूचर में वो आपको बताता हूँ। देखिए कैपेसिटी एक्सपेंशन की जब बात कर रहे हैं Vidhi speciality के लिए, तो three X planned capacity expansion इनका मतलब तो अगले दो साल में यहाँ पर three x capacity expansion expansion करने वाले हैं, जो कि ऑलरेडी प्लान्ड है। यहाँ पर आप देख सकते हैं 2023 तक। जो डिमांड सप्लाई गैप है, जैसे कि मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया था दोस्तों, उसको यहाँ पर एड्रेस करने के लिए एक कैपेसिटी एक्सपेंशन कर रहे हैं और बहुत ज़बरदस्त कैपेसिटी एक्सपेंशन कर रहे हैं, जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन के थ्रू। फेज वन में देखिए ये दहेज गुजरात में कैपेसिटी एक्सपेंशन करने वाले हैं, करीब 360 M T capacity to be installed, EC clearance received already इनको मिल चुका है, सिविल कंस्ट्रक्शन कमेंस्ड, यहाँ पर कंस्ट्रक्शन ऑलरेडी इसका स्टार्ट हो चुका है। टाइमलाइन है अगले 12 मंथ की और केपेक्स अराउंड 30 करोड़ का होगा। फेज टू में आप देखिए अर्जुन फूड जो इनकी एक होली ओन सब्सिडरी है, यहाँ पर ये करंट मैन्युफैक्चरिंग साइट ये करने वाले हैं, जहाँ पर कि ऑपरेशनल सिनर्जीज को ये लाने वाले हैं। 350 M T capacity to be installed for high new high margin products, ठीक है, ये फेज टू की मैं बात कर रहा हूँ। एक्सपेक्टेड टाइमलाइन 12 से 18 मंथ, यहाँ पर 30 करोड़ का ये केपेक्स होगा to be funded largely from internal accrual. So जैसा कि दोस्तों मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया था कि इनका जो फ्री कैश फ्लो है अच्छा है, कैश रिजर्व अच्छा है, तो जो इनके केपेक्स होते हैं दोस्तों लार्जली फंडेड होते हैं थ्रू इंटरनल अक्रूवल्स, ठीक है, ये हो गई पहली बात। और इसके बारे में दोस्तों आपको मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ। देखिए second largest food colour manufacturer है एशिया का, 80 कंट्रीज में यहाँ पर सप्लाई करते हैं ये अक्रॉस छः कॉन्टिनेंट्स। एग्जिस्टिंग कैपेसिटी 3500 MT की है per annum, over 200 active customers हैं और डाइवर्सिफाइड एंड यूजर इंडस्ट्री में देखिए इनके जो है यूज़ होता है products, cosmetic, food and beverages, confectioneries, personal care, pet, pharmaceutical, home care. तो ये हो गया थोड़ा सा ओवरव्यू। अब चलते हैं चार्ट पे, जो एक्चुअल चार्ट पे जो पैटर्न नजर आ रहा है उसकी वजह से हमको लगता है कि यहाँ पर एक ज़बरदस्त ब्रेकआउट देखने को मिल सकता है। तो ये है दोस्तों चार्ट, और इसको दोस्तों मैं आपको एक I think पहले भी एक बार मैं एज ए ब्रेकआउट शेयर बता चुका हूँ। करीब मैंने 136 के लेवल पे बताया था, उसके बाद हमने ये टारगेट इसका सेट किया था, वो भी हमको मिला है, ठीक है। चलिए ये छोड़िए, अब नया दोस्तों यहाँ पर हम अपॉर्चुनिटी देखते हैं चार्ट पे क्या नजर आ रही है। तो जैसे कि आप यहाँ पर देख पाएंगे दोस्तों एक कंसोलिडेशन जोन में ये शेयर यहाँ पर ट्रेड कर रहा है। तो ये है इसका एक बेस, पहला बेस, दूसरा बेस इससे ऊपर था, तीसरा बेस इससे ऊपर है, जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं। तो मतलब हायर हाइज, ठीक है, ये है दोस्तों हायर हाइज आप देख पा रहे हैं, हायर हाइज लोअर हायर लोस, ठीक है। तो मतलब कि अप ट्रेंड में अच्छा खासा यहाँ पर चार्ट पैटर्न है और एक ही कंसोलिडेशन जोन का ब्रेकआउट यहाँ से आपको देखने को मिल सकता है। बिकॉज नीचे आप वॉल्यूम देखिए दोस्तों, यहाँ पर एक मिनट मैं थोड़ा सा यहाँ पर दिखाता हूँ। ये देखिए गजब का वॉल्यूम आ रहा है, धीरे धीरे यहाँ पर बाइंग होती जा रही है दोस्तों। जैसे कि मैंने आपको बताया अगले से बारह से बारह महीने में यहाँ पर एक गजब का कैपेसिटी एक्सपेंशन होने वाला है। साथ ही डिमांड काफ़ी ज़्यादा रहने वाली है food speciality food ingredients colour की। तो Vidhi स्पेशलिटी दोस्तों काफ़ी अच्छे फंडामेंटल्स वाली कंपनी है, काफ़ी अच्छा यहाँ पर इसका रीच है अक्रॉस द ग्लोब. तो ये सारी चीज़ें इसको एक ज़बरदस्त कंपनी बनाती है लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव से भी। साथ, साथ ही साथ दोस्तों टेक्निकल चार्ट में मुझे लग रहा है कि हमको थोड़े से समय में इसमें एक अच्छा खासा ब्रेकआउट देखने को मिल सकता है। तो ये है दोस्तों पहली कंपनी, ज़रूर इस पर आपकी नज़र रहनी चाहिए। तो यहाँ पर आप सीएमपी पे अगर आपको बाय करना है तो आप सीएमपी पे कर सकते हैं। टारगेट इसके मेरे को लगता है दोस्तों करीब करीब यहाँ से आ, ये जो इसका कंसोलिडेशन जोन का डेप्थ है इतनी ही ये ऊपर यहाँ से जा सकता है। मतलब कि यहाँ से लेकर अगर मैं करंट मार्केट प्राइस से बताऊं तो देखिए करीब करीब दोस्तों यहाँ से आपको मिल सकते हैं इसके टारगेट नियर टर्म में 260 के, जो कि होता है करीब 18%। अगर यहाँ से भी ऊपर जाता है तो और भी ऊपर जा सकता है ये, क्योंकि इसकी पोटेंशियल दोस्तों काफ़ी बेहतर है। तो ये है दोस्तों पहला जो है रेडी टू ब्लास्ट शेयर, जिसमें आपको अच्छे खासे टारगेट यहाँ पर देखने को मिल सकते हैं। इसको लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव से भी दोस्तों आपको मैंने बोला है कि इसको कंसिडर आप ज़रूर कर सकते हैं। नेक्स्ट दोस्तों ये एडिशनल है, इस पर आपकी नज़र रहनी चाहिए, अपने रडार पर रखिए, अपनी वॉच लिस्ट में इसको ऐड करके रखिए, क्योंकि यहाँ पर देखिए नाम है दोस्तों इसका, इस कंपनी का एलेम्बिक फार्मा लिमिटेड। जी हाँ दोस्तों, एलेम्बिक फार्मा लिमिटेड में जब मैं बात करूं चार्ट पे आप देखेंगे पिछले कई टाइम से एक कंसोलिडेशन जोन में ये ट्रेड कर रहा है, ठीक है। ये देखिए यहाँ पर ये बेस बनाया है इसने, यहाँ पर फिर बेस बनाया, ये अब ऊपर इसका बेस शिफ्ट हो रहा है। नीचे वॉल्यूम देखिए दोस्तों कितना ज़बरदस्त यहाँ पर वॉल्यूम की बार्स कैंडल्स आपको देखने को मिल रही है। स्पेशली इस कंसोलिडेशन जोन में अच्छा खासा यहाँ पर बाइंग हुई है, ठीक है। ये है टेक्निकल चार्ट पैरामीटर पे मैंने बता दिया। अब यहाँ पर रिसेंटली डेवलपमेंट भी हुआ दोस्तों, एलेम्बिक फार्मा को एक यूएसएफडीए अप्रूवल यहाँ पर मिला है। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर एक यूएसएफडीए अप्रूवल मिला है इनको, एक जेनरिक कैप्सूल है, पता नहीं क्या नाम है, लेकिन हाँ यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन को ट्रीट करने के लिए इस एपीआई का यहाँ पर यूएसएफडीए अप्रूवल इनको मिल चुका है। और इसकी डिमांड दोस्तों काफ़ी रहने वाली है, एज पर द रिपोर्ट मैं आपको बता रहा हूँ तेईस मिलियन डॉलर की मार्केट साइज रह सकती है इसकी आगे आने वाले बारह मंथ में, जिस एपीआई को यहाँ पर यूएसएफडीए अप्रूवल मिला है। साथ ही साथ ही दोस्तों यहाँ पर मैनेजमेंट ने बोला है कि अगले आने वाले क्वार्टर्स में ये पंद्रह से बीस न्यू प्रोडक्ट्स लॉन्च कर सकते हैं मार्केट में, तो ये भी एक पॉजिटिव साइन है। तो जिस प्रकार से यहाँ पर दोस्तों बाइंग हो रही है, मेरे को लग रहा है कि लॉन्ग टर्म में यहाँ पर अच्छे खासे हमको एक अपसाइड देखने को मिल सकती है। हो सकता है दोस्तों हमको शॉर्ट टर्म में भी देखने को मिल जाए, इसीलिए आपको बोल रहा हूँ इसको रडार पे रखिए, यहाँ पर हमको एक तेजी देखने को मिल सकती है। और ये एफडीए अप्रूवल इनको पिछले आई थिंक पिछले हफ्ते ही मिला है, दो चार दिन ही हुए हैं, ठीक है। तो ये है पहली बात। दूसरी चीज़, एलेम्बिक फार्मा में आप पीई देखिए दोस्तों, सिक्सटीन का पी है, इंडस्ट्री का पी इकतीस का, तो मतलब कि अपने पीयर्स के कंपेरिजन में देखिए दोस्तों सन फार्मा हो गया, डॉक्टर रेड्डी, सिप्ला, तमाम यहाँ पर आप देखेंगे तो सबसे कम पी आपको एलेम्बिक फार्मा का मिलेगा, ठीक है। सबसे कम सस्ते अट्रैक्टिव वैल्यूएशंस पे एलेम्बिक फार्मा मिल रहा है आपको।
आरओसी देखिए सबसे ज़्यादा है, आरओई सबसे सबसे ज़्यादा है अपने पीयर्स के कंपैरिजन में देख लीजिए, आरओसी भी आप देख लीजिए, आरओई भी आप देख लीजिए, ठीक है, इंटरेस्ट कवरेज रेशो भी आप देख लीजिए। तो यहाँ पर दोस्तों एक ज़बरदस्त चीज़ मुझे नज़र आ रही है कि एक एलेम्बिक फार्मा में मुझे एक अपॉर्चुनिटी नज़र आ रही है अगले आने वाले एक साल में अच्छा खासे अपसाइड की, ठीक है। मैं अगले वाले अगले आने वाले एक साल की बात कर रहा हूँ दोस्तों। यहाँ पर उसके पीछे रीज़न क्या है, एक और रीज़न है, यहाँ पर आप देखें दोस्तों इनका ईपीएस लगातार बढ़ रहा है ईयर ऑन ईयर, ठीक है। 2012 से आप देखिए छः का ईपीएस आठ हुआ, बारह हुआ, पंद्रह हुआ, अड़तीस हुआ, इक्कीस हुआ, यहाँ पर इक्कीस हुआ, फिर इकतीस, तियालीस एंड फिफ्टी नाइन। तो देखिए लगातार सिक्स से लेकर फिफ्टी नाइन तक लगातार ईपीएस में हमको ग्रोथ देखने को मिल रही है। तो पिछले चार साल से आप देखेंगे तो लगातार हमको नेट प्रॉफिट में यहाँ पर ग्रोथ देखने को मिल रही है। सेल्स में आपको यहाँ पर जो है अच्छी खासी ग्रोथ देखने को मिल रही है, थर्टी वन हंड्रेड से लेकर फिफ्टी थ्री हंड्रेड तक मार्च दो हज़ार इक्कीस तक हो गया है। लेकिन अगर शेयर प्राइस की हम बात करें तो पिछले 2020 जुलाई से लेकर आप देखेंगे दोस्तों इस शेयर प्राइस में हमको ज़्यादा एक मूवमेंट देखने को नहीं मिला है। जी हाँ दोस्तों, इसमें ज़्यादा मूवमेंट देखने को नहीं मिला है बाकी फार्मा की कंपनीज के मुकाबले। तो अगर आपका थोड़ा लंबा समय का नजरिया है तो मेरे ख्याल से दोस्तों आपको एलेम्बिक फार्मा को ज़रूर अपने रडार पर रखना चाहिए, वॉच लिस्ट में रखना चाहिए, ठीक है। ये है, ये एड ऑन है, लेकिन हमारा जो एक्चुअल Breakout share है वो है दोस्तों Vidhi स्पेशलिटी। इस पर आप ज़रूर अपनी नज़र में रखिए और एलेम्बिक फार्मा को अपने रडार पे ज़रूर रख सकते हैं। तो ये दो कंपनीज है दोस्तों जिनको आपको ज़रूर एक बार अपनी रिसर्च स्टडी करके पोजीशन यहाँ पर बनानी चाहिए। आई होप दोस्तों ये वीडियो आपके लिए काफ़ी इन्फॉर्मेटिव हेल्पफुल रहा होगा। आपको यहाँ पर डेफिनेटली एक अपॉर्चुनिटी नज़र आई होगी। एक बार आप अपनी स्टडी भी ज़रूर कीजिएगा ताकि दोस्तों आपको पोजीशन बनाने में कोई दिक्कत ना हो। तो अच्छा लगा वीडियो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को दोस्तों ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। ऐसी अपॉर्चुनिटीज़ मैं आपके लिए लाता रहता हूँ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, bye bye.